How to fix Samsung M21 can't turn off this SIM card problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग के डिवाइस में इस इशू को कैसे फिक्स कर सकते हैं। जब हम दोस्तों अपने यहाँ पे जो सिम कार्ड है, ठीक है, उसको हम जब ऑफ़ करने की कोशिश करते हैं यहाँ पे क्लिक करते हुए, तो हमें शो करते हैं can turn off this SIM card, you need at least one SIM to turn on. ठीक है, टर्न ऑन यहाँ पे बता रहा है। तो क्या बता रहा है और ये किस तरीके का प्रॉब्लम है, कैसे सॉल्व होगा, वो सारे दोस्तों मैं आपको यहाँ पे सॉल्यूशंस और इसका रीजंस बताने वाला हूँ। तो वीडियो को अंत तक देखिए और वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को क्लिक करें। और अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है, अगर मैं इसको ओके करके दोबारा से ट्राई करूँगा तो दोस्तों यहाँ पे ये चीज़ काम नहीं करते, ठीक है। तो अगर आपके पास दो सिम कार्ड है और आप मान लीजिए इस वाले सिम कार्ड को भी बंद करना चाहते हैं, तो दोस्तों यहाँ पर कैसे ये पॉसिबल होगा, आपको पहले तो ये सिम जो है ओपन करना है, ठीक है, पहले ये सिम ओपन करना है, ऑन कर देना है, और उसके बाद आप इस वाले ऊपर वाले जो सिम कार्ड है सिम वन, उसको आप बंद कर सकते हैं। If you if you turn off SIM one, SIM two will be set as the SIM card of for mobile data, ठीक है। तो ओके कर दे, तो ओके करने के बाद दोस्तों सारे कुछ जो है सेटिंग यहाँ पे स्विच हो जाएगा और आपके जो मोबाइल डेटा है वो भी सिम वन पे चालू हो जाएगा, ठीक है, जैसे कि अभी हो रहा है फ़िलहाल। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, तो पहला वाला जो सिम कार्ड है वो बंद हो चुका है, अभी दूसरा सिम कार्ड ओपन है, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी दोस्तों देखेगा, अगर आप इसको ऑफ़ करने के लिए जाते तो ये भी ऑफ़ नहीं होगा, ठीक है। तो आप पहले ऊपर वाले को ऑन कीजिए और उसके बाद दूसरे को बंद कीजिए। क्यों दोस्तों यहाँ पर ऐसा करना है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर ये बता रहे हैं आपके जो मोबाइल है एक सिम कार्ड इसके अंदर पे होना ज़रूरी है, ठीक है। अगर आपके मोबाइल पे सिम लगा हुआ है तो एक मोबाइल एक सिम कार्ड जो है यहाँ पर होना ज़रूरी है, ठीक है। क्यों ऐसा है, क्योंकि मोबाइल पे कॉल करने के लिए सिम कार्ड तो ऑब्वियसली चाहिए होगा, ठीक है, डेटा यूजेस के लिए भी सिम कार्ड चाहिए होता है। तो उसके वजह से दोस्तों यहाँ पर हम एक सिम कार्ड को ऑफ नहीं कर सकते, ठीक है। तो बस इसी वजह से यहाँ पे सिम कार्ड जो है बंद नहीं हो रहा है। तो आपको क्या करना है, अगर आपको दोनों ही सिम कार्ड बंद करना है तो आप डायरेक्टली ऑफ कर सकते हैं अपने मोबाइल को, या फिर आप क्या कर सकते हैं, सिम कार्ड को इजेक्ट कर सकते हैं अपने मोबाइल से। मोबाइल से दोनों ही सिम कार्ड को बाहर पे निकाल दे तो दोस्तों बिल्कुल आसानी से आपका दोनों ही सिम बंद हो जाएगा, ठीक है। लेकिन जब तक आपके मोबाइल पे दोनों सिम अवेलेबल रहेगा तब तक आपके एक सिम ओपन रहेगा। अगर आपके मोबाइल पे सिंगल सिम है तो उस सिंगल सिम को आप ऑफ नहीं कर सकते, ठीक है। तो इसका दोस्तों कोई सॉल्यूशन भी नहीं है, क्योंकि दोस्तों सैमसंग के मोबाइल पे ऐसे ही है और ये बाय डिफ़ॉल्ट है, ठीक है। तो इसको फिक्स करने का तरीका तो दोस्तों यहाँ पे कुछ भी नहीं है फ़िलहाल। तो अगर आपको बंद करना है दोनों ही सिम कार्ड तो आपको दोनों सिम कार्ड को इजेक्ट करना पड़ेगा, तभी ये चीज़ पॉसिबल है। या फिर एक सिम कार्ड को इनेबल करें, दूसरे सिम कार्ड को डिसेबल करें, ठीक है। ये तरीका भी आप फॉलो कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.